हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पे जिसका नाम है Stock Shikshak. सो दोस्तों, ये स्ट्रेटेजी का अनाउंसमेंट मैंने टेलीग्राम चैनल पे लगभग पाँच से छः दिन पहले किया था। एक वीडियो हमने उसी दिन वहाँ पे पोस्ट किया था टॉप फाइव trading स्ट्रेटेजीज। उसके बाद ये वीडियो में हम लोग आज देखने वाले एक Bollinger band turbo trading strategy. Turbo trading strategy नाम रखने का इसके पीछे का जो रीज़न है, ये टर्बो तरीके से ही वर्क करती है, टर्बो पावर के साथ वर्क करती है। एक्यूरेसी भी इसकी काफ़ी अच्छी है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, मैंने इसी वीडियो में ये स्ट्रेटेजी यूज़ करके आज जो मैंने ट्रेड लिया है वो भी मैंने इसमें बताया है कि मैंने क्यों ट्रेड लिया, कहाँ पे ट्रेड लिया, कैसे ट्रेड लिया। सेम स्ट्रेटेजी को यूज़ करके उसका मैं वहाँ पे आपको दिखाने भी वाला हूँ कि मैंने कितने बजे ट्रेड लिया, कैसे ट्रेड लिया। आज का ही मेरा लाइव ट्रेड मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ। लेकिन ये स्ट्रेटेजी समझने के लिए आपको लास्ट तक देखना पड़ेगा, क्योंकि इसमें मैंने दो एडवांसमेंट बताए हैं और एक लाइव ट्रेड भी दिखाया है। तो सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि ये वीडियो आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन पे क्लिक कर लीजिए, ऐसे और भी फंटास्टिक वीडियोस आगे आने वाले हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। हमारे टेलीग्राम चैनल को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो वहाँ पे काफ़ी सारे अपडेट्स हम लोग रेगुलरली पोस्ट करते हैं। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या ये है Bollinger band turbo trading strategy. सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि जो कमेंट्स मुझे बहुत कॉमन लगे हैं, आज तक लोग पूछते हैं वही चीज़ बार बार पूछते हैं, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे मैं आपको बता दे रहा हूँ कि ये जो स्ट्रेटेजी ये सारे सेगमेंट में आप यूटिलाइज कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। स्टॉक्स में, कमोडिटीज़ में, इंडेक्स में, इंडाइसेक्स में, forex में, क्रिप्टो में, हर जगह पे ये स्ट्रेटेजी यूज़ हो सकती है। दूसरी चीज़, टाइम फ्रेम का कोई भी लिमिटेशन नहीं है। हर तरीके का ट्रेडर, चाहे वो इंट्राडे ट्रेडर हो, positional trader, swing trader, investor हो या फिर स्कैल्पर हो, हर कोई इसे यूज़ कर सकता है। आपको हर कोई टाइम फ्रेम में इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये मैं पहले ही बता दे रहा हूँ। यहाँ पे आ, मार्केट में क्या होता है दोस्तों कि जो बड़े ट्रेंड होते हैं, जो सिंपल से वन साइड ट्रेंड हम लोग जिसको कहते हैं, उसके साथ ट्रेड करना काफ़ी ईजी होता है। जैसे कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, एक बड़ा सा ट्रेंड हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, तो इसके साथ ट्रेड करेंगे तो ये ईजी है एक्चुअली। बट जब इस तरीके का सिनेरियो आता है तो उस तरीके के सिनेरियो में ट्रेड करना सबसे क्रूशियल टास्क है। बहुत सारे स्ट्रेटेजीज, बहुत सारे इंडिकेटर्स इस तरीके के जो पैटर्न होते वहाँ पे फेल हो जाते हैं। तो यहाँ पे काम करना ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि यहाँ पे सिंगल साइड मूवमेंट नहीं है। आपको दिखेगा मोमेंटम मूवमेंट है, फिर पुल बैक्स भी है, तो ये पुल बैक्स पे ट्रेड करना सबसे इंपॉर्टेंट है और वही क्रूशियल टास्क है। अगर आप कोई सिंपल सा इंडिकेटर यूज़ करोगे, जैसे कि मैंने अभी मूविंग एवरेज यूज़ किया EMA, तो इसके साथ बड़े जो ट्रेंड्स है ये पकड़ना आसान है। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपको एंट्री मिल जाएगा, तो यहाँ से एक अच्छा सा मूवमेंट हमें मिल जाएगा। लेकिन अगर आप इस तरीके के जोन में अगर वो इंडिकेटर यूज़ करना चाहोगे तो यहाँ पे ट्रेड कर पाना बहुत डिफिकल्ट है जो इस तरीके के मूवमेंट्स है, क्योंकि यहाँ पे मुझे एंट्रीज कहाँ कहाँ पे दिख रही है, यहाँ पे इस इतनी जगह पे जो एंट्रीज दिख रही है, तो ये सारे फेक सिग्नल्स है, क्योंकि ये एक इंडिकेटर इतना कंपेटेबल नहीं कि ये ऐसे जोन में काम कर पाएगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट वही था। तो ये जो इंडिकेटर जिसकी हम बात कर रहे हैं बॉलिंजर बैंड ट्रेडिंग इंडिकेटर, तो ये बॉलिंजर बैंड के साथ हम लोग जो Turbo Trading Strategy आज देखने वाले हैं, तो ये उसी तरीके के लिए ज़्यादा यूजफुल है। जैसे कि एक आप इस तरीके से इसको अप्लाई अगर करते हैं तो मैं आपको बता दूं कि जो सिंपल डायरेक्ट ट्रेंड्स है वो और जो रिवर्सल वाले ट्रेंड्स है, पुल बैक्स वाले, वो हर तरीके के केस में ये काम में आता है, क्योंकि यहाँ पे डबल कंफर्मेशन हमें मिलता है। तो एंट्री लेना है कि नहीं लेना है ये टोटली हम पे डिपेंड करता है, हमारे डिसीजन पे डिपेंड करता है। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि इसके कंपोनेंट्स कौन से कौन से होते हैं, बॉलिंजर बैंड इंडिकेटर के कंपोनेंट्स कौन से कौन से होते हैं। जिसके आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं बॉलिंजर बैंड मैंने ऑलरेडी अप्लाई कर दिया है। इसका जो ये मिडल लाइन है येलो कलर का, ये होता है 20 S M A, simple moving average ये होता है। और जो साइड में ग्रीन कलर के लाइंस आपको दिख रहे हैं ये वाले, तो ये वाले होते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन लाइंस। बहुत सारे लोग इनको साइड बैंड्स भी कहते हैं। तो ये मैटर नहीं करेगा इसको कौन क्या कहता है, इसका वर्किंग कैसे करता है ये इंपॉर्टेंट है। साइड बैंड जो है, स्टैंडर्ड डेविएशन लाइंस जो है, ये इंडिकेट करती है कि मार्केट चॉपी है कि वोलेटाइल है। अगर चॉपी सिचुएशन में, मतलब नॉन वोलेटाइल सिचुएशन में लो वोलेटिलिटी है, तो ऐसा एक पतला सा बैंड बनेगा, मतलब जिसको हम लोग स्क्वीज कहते हैं। पर्टिकुलरली बॉलिंजर बैंड के लैंग्वेज में इसको स्क्वीज कहते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो इसका मतलब होता है कि लो वोलेटिलिटी है। यही बैंड अगर एक्सपांडेड अगर आपको दिख रहा है अच्छे से बड़े बड़े डिस्टेंस के साथ, तो यहाँ पे ये पता चलता है कि यहाँ पे हाई वोलेटिलिटी प्रेजेंट है। तो ये बॉलिंजर बैंड का ये भी एक एप्लीकेशन है। नेक्स्ट चीज़ ये की है कि बॉलिंजर बैंड से रिलेटेड एक बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी यूट्यूब पे पड़े हुए, तो उन्होंने बहुत सारे लोगों ने मिसकंसेप्शन भी वहाँ पे प्रोपोगेट किया है कि जैसे कि लोगों के दिमाग में गलत कंसेप्ट है कि बॉलिंजर बैंड को लेकर ट्रेड कैसे किया जाता है। लोगों को ये लगता है कि बॉलिंजर बैंड के बाहर अगर आपका कैंडल आ रहा है तो इसका मतलब वहाँ से रिवर्सल जाएगा। जैसे कि ये पॉइंट्स है, तो लोगों को क्या लगेगा इस जगह पे कि अगर यहाँ पे अगर ये यहाँ से बाहर आ रहा है तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, बाय करेंगे। So it is totally wrong concept, क्योंकि ऐसा तरीका बिल्कुल नहीं होता है बॉलिंजर बैंड को यूज़ करने का। अगर आपको कोई बता रहा है ऐसा यूज़ किया जाता है तो वो गलत है, ठीक है। तो ये कैसे गलत है मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। अभी ये एक एग्जांपल आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि कैंडल जो है बाहर निकल रहा है बॉलिंजर बैंड से। तो यहाँ पे अगर हम लोग बाय करने जाएंगे तो क्या होगा, आप देख सकते हैं, ये देखिए क्या हो गया, इसके बाद और नीचे आ गया, तो आपका लॉस हिट हो जाएगा या स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा या लॉस बुक करना पड़ेगा आपको। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ये वाला जो कंसेप्ट है ये कंप्लीटली रॉन्ग है, इसको बिल्कुल ना फॉलो करें। तो कैसे फॉलो करना है तो वो हम लोग आज यहाँ पे देखेंगे Bollinger band turbo trading strategy में। कोई भी चार्ट जो बनता है दोस्तों वो किस तरीके से बनता है, बॉलिंजर बैंड जब उस पर अप्लाई किया जाता है तो ये एक सीक्वेंस रहता है। सीक्वेंस कैसा रहेगा, थोड़ा आपको दिखेगा कि स्क्वीज आपको दिखेगा, लो वॉलेटिलिटी जोन रहेगा और उसके बाद आएगा हाई वॉलेटिलिटी जोन। उसके बाद थोड़ी देर बाद वापस आपको दिखेगा लो वॉलेटिलिटी जोन, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो वापस स्क्वीज हो रहा है, उसके बाद वापस आपको मिलेगा हाई वॉलेटिलिटी जोन। तो ये आइडेंटिफाई करना सबसे इंपॉर्टेंट है। आप बॉलिंजर बैंड को लेके डायरेक्टली आइडेंटिफाई कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको ये थोड़ा सा हार्ड लगता है तो आपके लिए एक और अटैचमेंट है, एक इंडिकेटर और प्रेजेंट है। आप अगर ट्रेडिंग व्यू में जाएंगे और जो डिफॉल्ट इंडिकेटर्स में अगर आप सिलेक्ट यहाँ पे सर्च करेंगे, सिर्फ बॉलिंजर टाइप करेंगे तो आपको ये ऑप्शन सामने देखने को मिलेगा। तो इसमें से आपको सिलेक्ट करना है बॉलिंजर बैंड्स विड्थ। ये इंडिकेटर अगर आप सिलेक्ट करते हो तो आपके स्क्रीन के ऊपर कुछ इस तरीके से ये इंडिकेटर अप्लाई हो जाता है। तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि जहाँ पे स्क्वीज है, मतलब जहाँ पे लो वॉलेटिलिटी है बॉलिंजर बैंड के साथ, तो यहाँ पे ये नीचे ले कर रहा है, नीचे यहाँ पे फ्लोट कर रहा है। और जैसे ही वॉलेटिलिटी बढ़ रहा है, बॉलिंजर बैंड के जो डेविएशन लाइन है उसमें डिस्टेंस बढ़ रहा है, तो ये भी ऊपर के तरफ यहाँ पे फ्लोट कर रहा है। तो ये ये इंडिकेट करता है कि बॉलिंजर बैंड का विड्थ कितना है और ये दूसरी चीज़ इंडिकेट करता है कि वॉलेटिलिटी कितना है। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं पार्टीशन कर दूँ तो आप देख पाओगे कि ये जोन में कंप्लीटली लो वॉलेटिलिटी है, ये आप ऊपर भी देख पा रहे हैं कि बिल्कुल साइडवेज जैसा मार्केट है। लेकिन ये जो सेकंड जोन है यहाँ पे हाई वॉलेटिलिटी आप ऊपर भी देख पा रहे हैं, एक डाउन मूवमेंट मिला है अच्छा, और यहाँ से वापस रिवर्सल लेके एक अपसाइड मूवमेंट यहाँ पे हमें बुलिश मोमेंटम के साथ दिख रहा है। तो ये एक हो गया हाई वॉलेटिलिटी। तो इसके लिए हम लोग यूज करेंगे ये बॉलिंजर बैंड विड्थ नाम का इंडिकेटर, ठीक है। हम लोग एक स्क्रिप्ट में इसके कुछ एग्जांपल देखेंगे और जो स्क्रिप्ट है मैंने थोड़ा सा और तरीके का चूज़ किया है। मैंने स्क्रिप्ट चूज़ किया है क्रूड ऑयल, जो कंटिन्यूस इसका फ्यूचर का चार्ट है वो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है। ये मैंने यही क्यों सिलेक्ट किया है, क्योंकि इसमें जो है टाइम स्पैन ज़्यादा मिलता है तो सिग्नल्स हमें अच्छे से स्टडी करने को मिलेंगे। तो दोस्तों हमें करना क्या होता है, सबसे पहले आपको एक चीज़ मॉनिटर करनी है कि कहाँ पे स्क्वीज बन रहा है। स्क्वीज बन रहा है मतलब ये इस तरीके का, आप देख पा रहे हैं कि दोनों बैंड के बीच में डिस्टेंस काफ़ी कम है, तो आपको ये मॉनिटर करना है सिनेरियो, पहली चीज़। दूसरी चीज़ आपको क्या मॉनिटर करनी है कि जो BBW सिग्नल है वो नीचे के साइड में है। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं काफ़ी नीचे के साइड में ये ले कर रहा है, यहाँ पे बिल्कुल इस तरीके के इसी जोन में। तो आपको यहाँ पे वेट करना है किस चीज़ का, आपको वेट करना है ब्रेकआउट का। तो ब्रेकआउट हुआ है ये किस तरीके से पता चलेगा, दो से तीन चीज़ आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं ये हटा देता हूँ पहले, तो आपको ये यहाँ से जो कैंडल बाहर निकल रही है वहाँ पे वॉच करना है। जैसे कि देखिए ये कैंडल यहाँ से बाहर निकली थी तो तुरंत ही आपको एंट्री नहीं लेना है, पहले कंफर्म कर लेना है कि वोलेटिलिटी प्रेजेंट है या नहीं, क्योंकि ये ब्रेकआउट के साथ आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे वोलेटिलिटी मिसिंग थी, वोलेटिलिटी प्रेजेंट नहीं थी, क्योंकि दो तीन कैंडल के बाद ये वापस नीचे आ गया तो ये नीचे का नीचे ही रह गया, तो यहाँ पे ट्रेड नहीं लेना है। फिर हम लोग कहाँ पे वॉच करेंगे, हम लोग वॉच करेंगे इस जगह पे। जैसे ही ये कैंडल बना, ये कैंडल बाहर निकला, ये कैंडल के बाद जो दूसरा कैंडल बाहर निकला, तो यहाँ पे आप थोड़ा सा नीचे की तरफ अगर देखेंगे तो पता चलेगा कि ये ऊपर की तरफ मुड़ गया था। और दूसरी चीज़ जो बॉलिंजर बैंड के लाइन से, जो मैं आपको ड्रॉ करके दिखाऊं, ये देखिए ये एक लाइन और ये वाला एक लाइन, ये दोनों लाइंस थोड़ा सा डिस्टेंस इसमें बढ़ गया था। तो ये एक इंडिकेशन होता है कि यहाँ से ब्रेकआउट आ सकता है, वोलेटिलिटी आ सकता है। तो बिल्कुल यही है आपका trading पॉइंट। तो यहाँ पे आपको ट्रेड लेना है, जो कैंडल पे आपको कंफर्मेशन मिल जाए उसके हाई पे ट्रेड ले लीजिए। दूसरी एक चीज़ यहाँ पे हम लोग ये भी देख सकते हैं कि जो प्रीवियस रेजिस्टेंस था, यहाँ पे एक छोटा सा ये वाला रेजिस्टेंस में वॉच कर सकते हो, ये भी यहाँ पे ब्रेकआउट हो चुका था। तो ये भी एक अच्छा साइन है, प्राइस एक्शन को भी आप इसके साथ यूटिलाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ट्रेड लेना है, जो पिछला स्विंग लो है वहाँ पे आपको स्टॉप लॉस लगाना है। आप देख पाएंगे कि ट्रेड आपका बनता है 5680 के आसपास और आपका स्टॉप लॉस है 5640 के आसपास और टारगेट आपको मिल रहा है 5820। तो ऑलमोस्ट 140 पॉइंट्स का आपको टारगेट यहाँ पे मिलता हुआ, स्टॉप लॉस आपका है 40 पॉइंट्स का। ये क्रूड का सिनेरियो है। एक एग्जांपल हम लोग और देख लेते हैं इसके बारे में। ये देखिए क्रूड में आप देख पाएंगे कि बाइंग साइड में एक और सिग्नल है। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे पहले कॉन्ट्रैक्शन, मतलब ये पहले यहाँ पे स्क्वीज प्रेजेंट था, देखिए यहाँ पे स्क्वीज है, यहाँ पे ये इतने जोन तक स्क्वीज है, ये और अच्छा है। ये वाला जो दिख रहा है ना, जितना कम होते जाता है वो और अच्छा है। ये नीचे जा रहा है, यहाँ से यहाँ तक ये नीचे जा रहा है, ये भी एक अच्छा साइन है। तो आपको सिर्फ ब्रेकआउट के लिए वेट करना है। ये देखिए यहाँ पे पहले आपको ब्रेकआउट मिला बॉलिंजर बैंड का इस जगह पे, तो यहाँ पे ये ऊपर मुड़ना चालू हो चुका था। सेकंड कैंडल जब बना तो आपको ये दिख रहा है कि ये अच्छा खासा ऊपर के डायरेक्शन में मुड़ चुका था। और दूसरी चीज़, ये जो बॉलिंजर बैंड के जो डेविएशन लाइन है इसमें डिस्टेंस भी बढ़ चुका था। So this is the signal that this is the sign that we should take an entry. So हम लोग यहाँ पे एंट्री लेंगे, ये रहेगा हमारा stop loss. So almost 5240 पे आपका स्टॉप लॉस है, आपकी एंट्री में पकड़ के चलता हूँ ऑलमोस्ट 5270 पे। सो ये कितने पॉइंट का एसएल हुआ, 30 पॉइंट का एसएल। टारगेट आपको कितने का अचीव हुआ दोस्तों, यहाँ पे हम लोग देखेंगे टारगेट हमको अचीव हो रहा है 5370। सो ऑलमोस्ट 100 पॉइंट का आपका टारगेट अचीव हो रहा है। यहाँ पे एग्जिट के लिए भी एक स्ट्रेटेजी है, अगर आप चाहिए तो strict profit to loss ratio maintain करके आप ट्रेड कर सकते हैं, या फिर इसको वेट करें कि ये मिडल लाइन को जो 20 का एसएमए है इसको ब्रेकआउट करके रेड कैंडल जब नीचे आएगा तो वहाँ पे आप एग्जिट कर सकते हो। तो मतलब आप यहाँ पे भी एग्जिट कर सकते हो। तो ये ट्रेल करने के लिए अच्छा तरीका है। अगर ये इस तरीके से आप ट्रेल करते हैं तो आप आपका स्टॉप लॉस भी ट्रेल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ से निकल के 30 पॉइंट ये नीचे था, तो जैसे ही 5270 से 50 पॉइंट ऊपर चला जाए, मतलब 53 आप पकड़ के चलिए, 53 आपका 220 पे चला जाएगा, ये ऑलमोस्ट यहाँ पे। तो ये आप क्या कर सकते हो, जो आपका स्टॉप लॉस जो पहले 5240 पे था इसको काट के आप एंट्री प्राइस पे ही आपका स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। तो इससे क्या होगा, ये 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस आपका जीरो का हो जाएगा। तो no profit no loss scenario में आप सेफ जोन में चले जाते हैं, वर्स्ट के सिनेरियो वही रहेगा। तो इसके साथ आप ट्रेल कर सकते हैं और इस तरीके से आप एग्जिट पॉइंट यहाँ पे फाइंड आउट कर सकते हैं ये मिडल लाइन के साथ, ठीक है। तो ये तो हो गया बुलिश साइड के एग्जांपल। अभी एक बेरिश साइड का एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए सेम सिनेरियो स्क्वीज है, यहाँ पे एक बार इंडिकेशन मिला था, यहाँ पे एक बार इंडिकेशन मिला था, लेकिन नीचे से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया, नीचे क्या कोई रिस्पॉन्स नहीं आया, क्योंकि यहाँ से वापस ऊपर चला गया। तो आपको वॉच ही करना है, जब तक अच्छे से कोई राइज ना दिखे वॉलेटिलिटी में तब तक एंट्री नहीं करना है। तो यहाँ पे आपको मैं ये इसलिए एग्जांपल दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देखिए ये एक्चुअली एंट्री था, लेकिन यहाँ पे वॉलेटिलिटी मिसिंग है। ये दो कैंडल के बाद भी वॉलेटिलिटी मिसिंग है। वॉलेटिलिटी कब मिला, ये बड़ा कैंडल जब फॉल आया तो यहाँ पे मिला वॉलेटिलिटी, ये ऊपर के साइड में आया और बॉलिंजर बैंड भी आपका स्क्वीज छोड़ के वाइड हो गया। तो यहाँ पे आपको एंट्री लेना है। इस केस में आपका profit to loss ratio one is to one का मुझे दिख रहा है, लेकिन ये सिनेरियो भी देखने जरूरी है, सिर्फ क्रीम सिनेरियो देख के जज ना किया जाए, राइट। तो एक और सेलिंग का मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे ये एक अच्छा खासा स्क्वीज आप देख पा रहे हैं, ये देखिए ये पूरा जोन स्क्वीज में है, नीचे भी अच्छे से लो साइड में है। ये यहाँ पे ब्रेकआउट मिलता है, यहाँ पे अभी तक मोमेंटम नहीं आया। नेक्स्ट कैंडल बना, ये ऊपर के डायरेक्शन में चला गया, बॉलिंजर बैंड आपका वाइड हो गया, इसके लो पे सेल कर देना है। स्टॉप लॉस आपका ये रहेगा फोर सेवन सेवन जीरो का आपका स्टॉप लॉस है, ऑलमोस्ट एंट्री प्राइस है आपका फोर सेवन फाइव जीरो का। सो स्टॉप लॉस सिर्फ ट्वेंटी पॉइंट्स का है। टारगेट मैंने बोला था कि क्रॉस ओवर करके फ्री कैंडल जब तक बनता है नहीं तब तक छोड़ना नहीं, तो यहाँ पे भी एग्जिट नहीं करना है, यहाँ पे भी नहीं करना है, यहाँ पे आप एग्जिट कर सकते हैं। तो ये आपका फोर सेवन डबल जीरो पे आप एग्जिट कर सकते हैं। तो आपका प्रॉफिट कितना मिला आपको, आपने एंट्री लिया था ये ऑलमोस्ट फोर सेवन फाइव, तो फिफ्टी पॉइंट का आपको प्रॉफिट मिला, ट्वेंटी पॉइंट का स्टॉप लॉस, फिफ्टी पॉइंट का आपका target. So one is to two point five का प्रॉफिट टू लॉस रेशो आपका मेंटेन हो गया। तो इस तरीके से इसके साथ ट्रेड करना है। तो दोस्तों अभी बीबीडब्ल्यू तो हमने देख लिया कि बीबीडब्ल्यू अच्छा खासा इंडिकेशन दे रहा है, राइट। तो इसको यूटिलाइज करके आप ट्रेड कैसे ले सकते हैं, तो मैंने अभी आपको दिखा, तो मैं मेरा जो आज का दिन का जो ट्रेड है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, तो वो किस तरीके से काम करता है, चलिए देखते हैं। ये देखिए दोस्तों बैंक निफ्टी इंडेक्स का चार्ट यहाँ पे मैंने ओपन किया, क्योंकि मैं इंडेक्स को चार्ट के देख को देख के यहाँ पे दो दिन आज के दिन में ट्रेड कर रहा था। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ये देखिए ये स्क्वीज़ अच्छा खासा स्क्वीज़ यहाँ पे बन रहा था दिन भर में। मॉर्निंग के मोमेंटम के बाद मोमेंटम एकदम से मिस हो गया था। ये देखिए नीचे के साइड में चला गया था बीबीडब्ल्यू। यहाँ पे मुझे एक कैंडल पे ब्रेकआउट मिला, यहाँ पे पहला मुझे ब्रेकआउट सा हल्का सा दिखा, लेकिन यहाँ पे वॉलेटिलिटी फिर भी प्रेजेंट नहीं था। फिर ये वाला जो कैंडल है फोर्टी टू वाला, ट्वेल्व फोर्टी टू वाला कैंडल, यहाँ पे ब्रेकआउट मिला, मोमेंटम भी मिला, लेकिन यहाँ पे मैंने थोड़ा सा होल्ड करने का सोचा, क्योंकि डिसीजन इतना हार्ड एंड फास्ट मैंने इसलिए नहीं लिया क्योंकि मुझे पता था कि आज के दिन के जो लेवल्स है वो काफ़ी मैटर करेंगे। जैसे कि कौन से लेवल्स की मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों, तो आप देख पाएंगे कि ये वाले लेवल जो है, ये देखिए ये वाला लेवल बहुत अच्छे से मैटर करेगा, क्योंकि ये जब तक इसके रेजिस्टेंस को तोड़ेगा नहीं तब तक ये इसको छोड़ेगा नहीं। तो ये तब तक मैंने ये ठान लिया था कि जब तक ये रेजिस्टेंस लेवल जब तक ब्रेक नहीं होगा तब तक मैं ट्रेड नहीं लूँगा। तो मुझे यहाँ पे तो अच्छे खासे कंफर्मेशन तब तक मिल चुके थे। आप देख पाएंगे यहाँ पे मैं इसको हटा देता हूँ थोड़ा सा।
ये देखिए यहाँ पे मुझे इंडिकेशन मिल चुका था, ये वाइड हो गया था, बॉलिंजर बैंड भी वाइड हो गया था, ये भी अच्छा खासा ऊपर आ गया था। बस मुझे वेट था इस चीज़ का। तो जैसे ही ये कैंडल ब्रेकआउट हुआ तो ये कैंडल है ऑलमोस्ट 1251 का कैंडल था ये, जहाँ तक मुझे पता है ये 1251 का कैंडल था। ये देखिए नीचे, हाँ परफेक्ट, ये देखिए नीचे के साइड में टाइम दिख रहा है 1251 का कैंडल। तो इस कैंडल पे मैंने ट्रेड लिया, मैंने ऑप्शन में ट्रेड लिया और 100 पॉइंट बुक किए। कैसे, मैं आपको ऑर्डर बुक भी दिखा देता हूँ। एक और अच्छी चीज़ मैं आपको ये दिखाऊंगा कि यहाँ पे जो मेरा Jaguar Indicator उसने भी बहुत परफेक्ट तरीके से उसी जगह पे सिग्नल दिया था। आप देख पाएंगे कि ये देखिए सेम उसी जगह पे ये वाला जो है बाय सिग्नल उसी जगह पे मिला था और परफेक्टली मैं वेट करता रहा क्योंकि मेरे पास अभी ट्रिपल कंफर्मेशन आ गया था। मैंने प्राइस एक्शन भी यूज़ किया, मैंने बॉलिंजर बैंड टर्बो स्ट्रेटेजी भी यूज़ किया और मेरा प्यारा Jaguar Indicator भी मैंने वहाँ पे यूज़ किया। तो इसके लिए मुझे क्या मिला, एक्यूरेसी काफ़ी अच्छे से मिली और मुझे ट्रेड भी अच्छा मिला। आप देख पाएंगे कि यहाँ पे ही लगभग यहाँ पे 670 से लेके ये ऑलमोस्ट चला, चला गया था 860 तक, मतलब ऑलमोस्ट 192 200 पॉइंट्स के आसपास ये चला गया था। मैं आपको आपका मैं मेरा ऑर्डर बुक भी दिखा देता हूँ कि मैंने ऑप्शन ट्रेड कितने बजे लिया है, कौन सा ऑप्शन लिया है, क्या मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने थोड़ा सा I T M use किया था, मतलब इन इन द मनी वाला कॉल यूज़ किया था, 37500 का कॉल मैंने बाय किया था। मैं आपको ऑर्डर बुक भी दिखा देता हूँ मेरे काइट का, ठीक है।
ये वीडियो अगर आपने नहीं देखे हैं तो जल्दी से जल्दी देख लीजिए। इनका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
ये मेरा ज़ीरोधा काइट पे आप देख सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा, मॉर्निंग में मैंने पहले लॉस बुक कर लिया था 273 पे, वही कॉल बाय करके फिर मैंने वो 232 पे मैंने उसका लॉस बुक कर लिया था। ऑलमोस्ट 40 पॉइंट का यहाँ पे मैंने लॉस बुक कर लिया था, लेकिन मुझे पता था ये दिन भर में अच्छा मोमेंटम देगा। तो ये आप देख पाएंगे 1252 को, ये मैं दिखा देता हूँ, ये कोई इमेज नहीं है, ये यहाँ पे मैंने एग्जीक्यूटेड ऑर्डर्स मैंने ओपन करके रखा है। 1252 को मैंने 290 पे वही कॉल वापस बाय किया, जो कि मैंने सिर्फ आठ मिनट में, आने वाले आठ मिनट में मैंने इसको हंड्रेड पॉइंट्स के साथ बुक किया। जैसे कि मैंने बोला कि banknifty में ऑलरेडी 190 200 पॉइंट्स का वहाँ पे मोमेंटम आ गया था, मूवमेंट आ गया था। तो उसी के साथ मैंने I T M लेके रखा था, इन द मनी मेरा कॉल था, तो इसकी वजह से मुझे अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट बुक हुआ। तो सुबह का लॉस तो वहाँ पे रिकवर हो गया और उल्टा मेरा प्रॉफिट भी अच्छे से वहाँ पे बुक हो गया। तो ये मेरा आज का ट्रेड है। ये सिंपल वही जो Bollinger band turbo trading strategy मैंने आज आपको पढ़ाई है, वही यूज़ करके मैंने इसमें ट्रेड लिया था, ठीक है। सो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया हो। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक करिए, पहले लाइक कर दीजिए, मुझे अच्छा लगेगा। अगर आपका कोई क्वेरी है, अप्रिशिएट करना चाहते हैं, गाली देना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं, लेकिन आपके दोस्तों को इनवाइट करना ना भूलिए इस चैनल पे, और आप भी चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए, बेल बटन पे क्लिक करिए, हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करिए। और आप अगर जैगवार का ट्रायल लेना चाहते हैं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया फॉर्म का, वो भी भर के दे सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू.